स्वागत है आपका Yojna gyan4u में। और सरकार ने लॉन्च किया है Bharat aata, जिसमें आपको सत्ताईस रुपये किलो बिकेगा आटा। आप ले सकते हैं सत्ताईस रुपये में एक किलो आटा। मोबाइल वैन में दस और तीस के जी पैक में मिलेगा आपको ये आटा, और चना दाल मिलेगा आपको साठ के जी में। तो आइए जानते हैं क्या है ये Bharat aata और कैसे लॉन्च किया है, कैसे आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। अगर वीडियो आपको पसंद लगा हो, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों, और रिश्तेदारों के साथ शेयर भी करें ताकि उनको भी इस जानकारी का फ़ायदा मिल सके। लेकिन अगर आप इस हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। केंद्र सरकार देश भर में सत्ताईस यानी कि साढ़े सत्ताईस रुपये प्रति किलो की कीमत पर Bharat aata उपलब्ध कराएगी। केंद्रीय मंत्री Piyush goyal ने सोमवार 6 नवंबर को दिल्ली में आटे के वितरण वाहनों यानी कि मोबाइल वैन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इसे 10 केजी और 30 केजी के पैक में उपलब्ध करवाया जाएगा। देश भर में 2000 आउटलेट पर यह आटा मिलेगा। इसे National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India Limited यानी कि N A F E D, National Cooperative Consumers Federation of India यानी कि एन सी सी एफ, सफल मदर डेयरी और अन्य सहकारी संस्थानों के जरिए बेचा जाएगा। केंद्रीय मंत्री Piyush goyal ने इस दौरान बताया कि इसके लिए ढाई लाख मीट्रिक टन गेहूं का एलोकेशन विभिन्न सरकारी एजेंसियों को किया गया है। उपभोक्ता मामलों के विभाग के अनुसार अभी देश में आटे की औसत कीमत पैंतीस रुपये प्रति किलो है। बाजार में नॉन ब्रांडेड आटे की खुदरा कीमत तीस चालीस रुपये किलो है, तो ब्रांडेड आटा चालीस से पचास रुपये प्रति किलोग्राम पर बिक रहा है। गेहूं की लगातार बढ़ती कीमत की वजह से त्योहारी सीजन में आटे की कीमत में तेजी को देखते हुए सरकार ने सस्ते दाम पर आटा बेचने का फैसला किया है। प्याज की बड़ी कीमतों से कंज्यूमर्स को राहत देने के लिए सरकार पच्चीस रुपये किलो के रेट से प्याज बेच रही है। National Cooperative Consumers Federation of India यानी एन सी सी एफ और नेफेड पच्चीस रुपये किलो के रेट से बफर प्याज पहले से ही बेच रही है। एन सी सी एफ बीस राज्यों के चौवन शहरों में चार सौ सत्तावन रिटेल स्टोर्स पर सब्सिडाइज्ड रेट पर प्याज बेच रही है, जबकि नेफेड इक्कीस राज्यों के पचपन शहरों में तीन सौ उनतीस रिटेल स्टोर पर डिस्काउंटेड रेट पर प्याज बेच रही है। वहीं केंद्रीय भंडार ने भी बीते शुक्रवार से दिल्ली एनसीआर में प्याज की रिटेल सेल अपनी आउटलेट्स के जरिए शुरू कर दिया है। इसके अलावा सरकार साठ रुपये प्रति किलो के भाव पर भारत दाल यानी कि चने की दाल उपलब्ध करवा रही है। आपको सस्ता आटा कहाँ से मिलेगा, आइए हम आपको बता दे रहे हैं। Bharat aata का वितरण भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ लिमिटेड यानी कि नेफेड, राष्ट्रीय उपभोक्ता सहकारी संघ यानी कि एन सी सी एफ।
केंद्रीय भंडार और सफल की खुदरा दुकानों के माध्यम से किया जा सकता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत सस्ता आटा राज्य सरकारों को उनकी कल्याणकारी योजनाओं, पुलिस कारागारों के अंतर्गत आपूर्ति के लिए और राज्य सरकार नियंत्रित सहकारी समितियों और निगमों के खुदरा दुकानों के माध्यम से वितरण के लिए उपलब्ध कराई जा सकती है। पीएसएफ के जरिए बेची जा सकती हैं सस्ती चीज़ें। आम जनता को सस्ती कीमतों पर आवश्यक वस्तुएं उपलब्ध हो सके, इसके लिए केंद्र सरकार मूल्य स्थिरीकरण कोष बनाए हुए है। इसके अंतर्गत कुछ एग्री कमोडिटी का बफर स्टॉक रखती है। इन वस्तुओं की कीमतें यदि असामान्य रूप से बढ़ती हैं तो सरकार बफर स्टॉक को लक्षित तरीके से बाजार में जारी करती है। आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी और आप इसका फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे आने वाले समय में। तो और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी दबाएं, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल है या फिर कोई सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।